हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय रेलवे से सफ़र करते समय हम सभी लोगों ने ट्रेन में आपातकालीन स्थिति में या अकारण chain pulling होते हुए जरूर देखा होगा, जिसके कारण ट्रेन अपने निर्धारित समय से लेट होकर चलने लगती है और कई बार लोगों को अकारण chain pulling के कारण जुर्माना भी लग जाता है। तो आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि ट्रेन में चैन खींचने के क्या क्या नियम होते हैं। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। अब हम लोग ट्रेन में चैन खींचने के सही कारण को जान लेते हैं। पहला, मेडिकल इमरजेंसी में जब किसी भी यात्री को किसी जगह में या किसी भी स्टेशन पर तत्काल उपचार, दवाओं या अस्पताल में भर्ती होने जैसी चिकित्सा सहायता की आवश्यकता होती है। दूसरा, ट्रेन में आग लगने की स्थिति में दुर्घटनाएं कभी भी बताकर नहीं होती हैं। ट्रेन में आग लगने की स्थिति में यात्री अपने कोच से चैन खींच सकते हैं। तीसरा, एक बुजुर्ग या विकलांग व्यक्ति के साथ बोर्डिंग की स्थिति में किसी बड़े या विकलांग व्यक्ति के साथ बोर्डिंग करते समय चैन खींचना कोई अपराध नहीं है। संभावना है कि बुजुर्ग और विकलांग व्यक्ति ट्रेन में सवार होने में समय लेते हैं। किसी को ट्रेन में चढ़ाने के लिए या ट्रेन में देरी करने के लिए जानबूझकर चैन खींचना अपराध है। चौथा, आपातकालीन सुरक्षा की स्थिति में डकैती जैसी घटनाओं के मामले में नक्सली इलाकों में सुरक्षा हेतु chain pulling किया जा सकता है। अब हम लोग बिना कारण चैन खींचने पर सजा के बारे में जान लेते हैं। बिना कारण चैन खींचने पर आर्थिक दंड के तौर पर 1000 रुपये या 3 महीने की जेल हो सकती है। दक्षिणी रेलवे ने अपनी एक रिपोर्ट में खुलासा किया कि जनवरी से जून 2018 की अवधि के दौरान अनधिकृत अलार्म chain pulling के लिए 737 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि ट्रेन में चैन खींचने के क्या क्या नियम होते हैं और बिना कारण चैन खींचने पर सज़ा क्या मिलती है। तो हमें उम्मीद है कि आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और इसी तरीके की भारतीय रेलवे से जुड़ी बेहतरीन वीडियोस देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे हमारे सभी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके आप हमारा मनोबल भी बढ़ा सकते हैं। और आज की वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे इसी तरह की किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।